Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही healthy, tasty and super delicious badam milkshake की recipe. अभी जैसे गर्मियाँ चल रही है और गर्मियों के मौसम में हमें कुछ ठंडा खाने या पीने का मन करता है और अगर वो टेस्टी के साथ हेल्दी भी हो तो खाने या पीने में मज़ा ही आ जाता है। वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए, और अगर recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइए। तो चलिए बिना देर किए फटाफट शुरू करते हैं। Badam milkshake बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर फुल क्रीम वाला दूध लिया है। Badam milkshake के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप फुल क्रीम वाला दूध ही लें, आप इसे नॉर्मल दूध से भी बना सकते हैं। सबसे पहले हम दूध में एक अच्छी उबाल आने देंगे और जब दूध में उबाल आ जाए तब हम गैस का फ्लेम लो पे रखेंगे और दूध को थोड़ा गाढ़ा होने तक पकने देंगे। इसी बीच हम इसमें आठ से दस केसर के धागे और पाँच से छः कुटी हुई इलायची ऐड करेंगे। केसर और इलायची डालने से Badam milkshake में एक अच्छा फ्लेवर आएगा और जिससे Badam milkshake पीने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। केसर और इलायची दूध में मिक्स करने के बाद अब हम दूध को पकने देंगे। दूध को हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। जैसे मैंने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है तो इसे हम 800 एम एल होने तक पकने देंगे। जब तक दूध गाढ़ा होता है तब तक हम आगे का प्रिपरेशंस कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस बादाम लिया है। बादाम को मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखा था और उसके बाद मैंने इसके छिलके हटा दिए हैं। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और मिक्सर ग्राइंडर में बादाम डालेंगे और इसमें दूध ऐड करेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। आप इसमें दूध के बदले पानी भी डाल सकते हैं ग्राइंड करने के लिए। ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं ये एकदम स्मूथ नहीं है, ये हल्का सा दरदरा है। अब हम इस बादाम पेस्ट को दूध में ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद लो फ्लेम पे हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे ताकि बादाम का कच्चापन जो है वो चला जाए। और दूध को हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि दूध पैन के नीचे से जले नहीं।
मैंने यहाँ पे आधा कप दूध एक कटोरी में पहले निकाल के साइड पे रख लिया था और दूध रूम टेम्परेचर पे है। अब इसमें दो tbsp custard powder add करेंगे। मैंने यहाँ पे वनीला फ्लेवर वाला Custard powder लिया है और Custard powder को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए, इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दूध को पकाते हुए आठ से दस मिनट हो गया है और साइड में जो पैन में मलाई लग रहा है उसे भी हम दूध में मिलाते जाएंगे। आप देख सकते हैं दूध काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो अब हम इसमें Custard powder वाला मिक्सचर ऐड करेंगे। इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके दूध में ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना बने। Custard powder वाला मिक्सचर दूध में ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ी देर चलाते हुए पकाएंगे। इससे इसमें लम्स बिल्कुल नहीं पड़ेगा। अब हम इसमें वन फोर्थ कप चीनी ऐड करेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम Badam milkshake को लो टू मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। अब Badam milkshake को पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं ये अभी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और ये देखिए चम्मच में अच्छे से कोट भी हो रहा है। बस हमें इसे इसी स्टेज तक पकाना है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। और ठंडा होने के बाद ये और थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। ठंडा होने के बाद इसे हम छः से सात घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। मैंने इसे छः से सात घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और उसके बाद आप देख सकते हैं ये कितना गाढ़ा हो चुका है। और Badam milkshake के लिए ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब हम इसे ठंडा ठंडा सर्व कर लेते हैं। मैंने Badam milkshake को इस तरीके का एक मग में सर्व किया है। आप इसे अपने मनपसंद कप या ग्लास में सर्व कर सकते हैं। आप Badam milkshake एक बार इस तरीके से बना के देखिए, बच्चे तो बच्चे बड़े भी इसे मांग कर पिएंगे, इतना टेस्टी बनता है ये। अब मैं इसे थोड़े से चॉप्ड किया हुआ बादाम से गार्निश कर रही हूँ और Badam milkshake रेडी है सर्व करने के लिए। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।